हलो नमस्कार दोस्तों मैं रवी एक और बार प्रोफिटेबल के अंदर आप सब लोगों का हादिक स्वागत करता हूं तो यह वीडियो के अंदर हम जानेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी का विकली व्यू जो है वो क्या हो सकता है क्या संभावना हो सकती है उसके बारे मे तो पहरा तो उसका सपोर्ट रहेगा नेक्स्ट विक के लिए वो रहेगा 17,810 के आजपास निफ्टी के लिए अगर यह लेवल को हम ब्रेक करते हैं तो फिर नेक्स्ट हमारा सपोर्ट बनता है वो है 17,711 के आजपास और जो इंपोटन्ट लेवल रहेगा दोस्तों जो के लिए 17,555 से 17,450 का लेवल यह जो डारक लाइन आप देख रहे हो तो यह जो सपोर्ट रेंज इंपोर्टेंट अगर निफ्टी यह रेंज को ब्रेक करके नीचे की तरफ क्लोजिंग करता है खास तो फिर यहां पर एक बड़ी गिरावर जो है उसकी संभावना हो सकती है अ और निफ्टी बिता सकता है, समय बिता सकता है तो यह हो गई शपोर्ट की बात अब बात कर लेते हैं उसके टारगेट क्या हो सकते है उसके बारे में तो दोस्तों नमबर वश जो उसका resistance से उसके आसपास ही अभी हम कड़े है वो लेवल है यहाँप अभी पिछली बार उस 241 के आज पास उसने फिर से एक हाई लगाया है कहने का मतलब एक अभी करन्ट सिचुएशन के हिसाब से अगर हम देखने को जाए तो एक डबल कॉप जैसा फॉर्मेशन बन रहा है ठीक है अगर ये लेवल उपर की तरफ काटता है अच्छी तरीके से बुली स्केंडल के साथ अगर हम 18,000,300 के आज पास जाते है वापस वहाँ पर जा सकते है अगर उपर काटता है तो और अठारा अजार की तरह काटके सस्टीन होता है closing करता है तो फिर ये हम मान सकते है दोस्तों कि वहाँ से जो है वो हम दिरे दिरे करके उपर निकल जाएंगे और एक नया break out जो हो सकता है ध्यान से सुन लेना दोस्तों लेवाले 18300 से लेके 18400 ये जो 100 point की range है उसके उपर जाके sustain करना closing करना बहुत ही ज़रूरी है अगर हम closing नहीं कर पाते हैं और यहां से अगर ये reverse होता है और ये वापस ये वाली range के अंदर आता है नीचे के तरह ठीक है और ये level को काटता है तो फिर एक बड़ी गिरावर जो है वो हो सकती है उसकी संभावना possible है तो ये जो चीज़े वो निफ्टी के अंदर हमें next week में जान मिलेगी तो दोस्तों bank nifty के बात कर लेते हैं bank nifty के लिए पहला जो support रहेगा next week के लिए वो रहेगा 17600 के आसपास sorry 37600 37600 के आसपास अगर हम ये level को काटते हैं तो फिल हमारा next support बनेगा वो बनेगा 37300 37300 के आसपास और जो full and final जो support रहेगा जिसके नीचे जो वो breakout होने की संभावना है वो है 36875 से लेके ये एक support range दे देता हूँ जैसे हमने निफ्टी में बात की 36525 ये जो दो dark line आप देख रहा हूँ ये support range का काम करेगी next week के लिए अगर ये range जो है वो टूटती है break करती है नीचे की तरब जाती है तो फिर वहाँ से एक बड़ी गिरावट जो है वो bank nifty के अंदर हो सकती है तो ये बात के लिए जो हमें थोड़ा ध्यान लखना है उसमें अब बात कर लेते हैं उसके target के उपर की उसके कौनशे जो target है वो हमें ध्यान में लेने चाहिए नेक्स्ट के लिए तो अभी जहां पर closing हुआ है 37,775 के आसपास उसके बाद उसका पहला जो target बनता है वो है 38,100 के आसपास अगर ये लेवल जो है वो उपर की तरफ sustain करता है तो अभी जो recent उसने high लगाया था वो हमारा next level next target बनेगा कि जो है 38,375 के आसपास अगर ये 38,375 का लेवल जो वो काटता है अच्छी तरीके से ऐसी बढ़िया bullish candle के साथ अगर हम उपर की तरफ काटते हैं उपर की तरफ जाके sustain करते हैं रूपते हैं टिकते हैं तो फिर वहां से 38,800, 39,250, 39,800 और 40,300 के जो लेवल है वो हमें देखने को मिल सकते हैं तो ये जो लेवल है दोस्तों not down कर लेना जो अभी मैंने बताए हो रही आपको तो वो लेवल जो है वो आप खास मुट कर लेना लेकिन condition apply उसके लिए यहां पर उसको बढ़िया एक bullish candle के साथ यहां से एक breakout उपर की तरफ देना पड़ेगा तो हम उपर की तरफ जा सकते हैं दोस्तों क्या आप learning के साथ earning करना चाहते हो learning मतलब हमारा online candlestick pattern course है दोस्तों जिसके अंदर जो है वो आपको पूरे तीन महिने तक अलग-अलग pattern के बारे में सीखने को मिलेगा कि कौन सा pattern कहां पर काम करता है कैसे काम करता है कहां पर SL लग पर Crudal stock के future और option के अंदर जो है वो आपको पूरे तीन महिने तक दोस्तों अगर आप course subscribe करते हो तो पूरे तीन महिने तक live update भी मिलेंगे प्राइज आपके सामने है दोस्तों सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि आपको पहले try करना है पहले try कीजिए दोस्तों try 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 मतलब करता है तभी दोस्तों आप जो है वो कोर्स सब्सक्राइब कर सकते हैं कोर्स के free वीडियो जो है वो description के अंदर अवेलेबल है और course का जो link है वो भी नीचे अवेलेबल है course आपको कैसे subscribe करना है तो हमारा जो link के नीचे description के अंदर वो open करके जो है वो आप Google Play Store के उपर से हमा सब्सक्राइब कर सकते हैं